Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज की क्लास में हम प्रतिदिन बोले जाने वाले अंग्रेजी वाक्यों की प्रैक्टिस करेंगे। तो गाइस, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारे प्रतिदिन के लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, मेरी चीज़ों से दूर रहो। तो हम english में कहेंगे stay away from my stuff. मेरी चीज़ों से दूर रहो, stay away from my stuff. Next sentence, आज मैं बहुत थका हुआ हूँ। यदि आप किसी को ये बताना चाहते हैं कि आज मैं बहुत थका हुआ हूँ, english में कहेंगे I am dead tired today. आज मैं बहुत थका हुआ हूँ, I am dead tired today. आज मैं बहुत थका हुआ हूँ। नेक्स्ट सेंटेंस है, आपका इससे कोई मतलब नहीं है। जब भी हम किसी को ये कहना चाहते हैं कि आपका इससे कोई मतलब नहीं है, english में कहेंगे it's none of your business. आपका इससे कोई मतलब नहीं है, it's none of your business. इससे आपका कोई मतलब नहीं है। मुझे नहीं पता है। जब भी आप किसी चीज़ के बारे में बताना चाह रहे हैं कि मुझे नहीं पता है, अक्सर हम बोलते हैं ना किसी भी चीज़ को मुझे नहीं पता है, english में कहेंगे I don't know. मुझे नहीं पता है, I don't know. मुझे नहीं पता है। नेक्स्ट सेंटेंस है, हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। यदि आप किसी को पसंद करते हैं और आप किसी से बताना चाह रहे हैं ना कि हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, english में कहेंगे we both like each other. हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, we both like each other. हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है, चिल्लाना बंद करो। जब कोई बहुत ज़्यादा चिल्लाता है तो आप अक्सर कहते ही होंगे कि चिल्लाना बंद करो या ज़्यादा मत चिल्लाओ। english में कहेंगे स्टॉप शाउटिंग। चिल्लाना बंद करो, स्टॉप शाउटिंग। चिल्लाना बंद करो। नेक्स्ट सेंटेंस है, तुम क्यों हंस रहे हो। जब कोई हंसता है तो आप कहते होंगे कि तुम क्यों हंस रहे हो, तो हम english में कहेंगे वाई आर यू लॉफिंग। तुम क्यों हंस रहे हो, वाई आर यू लॉफिंग। तुम क्यों हंस रहे हो। नेक्स्ट सेंटेंस है, मुझे नहाना है। यदि आपको नहाना है और आप किसी को बताना चाह रहे हैं कि मुझे नहाना है तो आप english में कहेंगे I have to take bath. मुझे नहाना है, I have to take bath. मुझे नहाना है। नेक्स्ट सेंटेंस है, मुझे वहाँ जाना है। यदि आप किसी को ये बताना चाह रहे हैं कि मुझे वहाँ जाना है तो आप english में कहेंगे I have to go there. मुझे वहाँ जाना है। I have to go there. मुझे वहाँ जाना है। नेक्स्ट सेंटेंस है, आपका घर कहाँ है। यदि आपको किसी से पूछना है कि आपका घर कहाँ है, अक्सर हम ये सेंटेंस बोलते ही रहते हैं कि आपका घर कहाँ है, तो हम english में कहेंगे वेयर इज़ योर हाउस. आपका घर कहाँ है। वेयर इज़ योर हाउस. आपका घर कहाँ है। अस्पताल कहाँ है। यदि आपको किसी से ये पूछना है कि अस्पताल कहाँ है, आपको पता नहीं है तो, तो आप english में पूछेंगे वेयर इज़ द हॉस्पिटल. अस्पताल कहाँ है। वेयर इज़ द हॉस्पिटल. अस्पताल कहाँ है। नेक्स्ट सेंटेंस है, मैं रास्ते में हूँ। यदि आपको किसी को बताना है कि आप रास्ते में हैं तो आप english में कहेंगे I am on the way. मैं रास्ते में हूँ। I am on the way. मैं रास्ते में हूँ। I am on the way. Next sentence है, एक तरफ हो जाओ। यदि आपको किसी को साइड में करना है तो आप बोलते हैं ना अक्सर कि एक तरफ हो जाओ, तो आप english में कहेंगे मूव अ साइड। एक तरफ हो जाओ, मूव अ साइड। एक तरफ हो जाओ। नेक्स्ट सेंटेंस है, मुझे यह पसंद नहीं है। यदि आपको कोई चीज़ पसंद नहीं है और आप किसी को बताना चाहते हैं कि मुझे यह पसंद नहीं है, तो आप english में कहेंगे आई डोंट लाइक दिस. मुझे यह पसंद नहीं है। आई डोंट लाइक दिस. मुझे यह पसंद नहीं। क्या आप मेरी मदद कर सकते हो? जब आप किसी से ये कहना चाह रहे हो कि क्या आप मेरी मदद कर सकते हो, english में कहेंगे कैन यू हेल्प मी. क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? कैन यू हेल्प मी. क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? नेक्स्ट है, तुम क्या करते हो? यदि आपको किसी से ये कहना है कि तुम क्या करते हो तो english में कहेंगे व्हाट डू यू डू. तुम क्या करते हो? व्हाट डू यू डू. तुम क्या करते हो? What do you do. Next sentence है, तुम कहाँ काम करते हो? यदि आपको किसी से ये पूछना है कि तुम कहाँ काम करते हो, english में पूछेंगे वेयर डू यू वर्क. तुम कहाँ काम करते हो? वेयर डू यू वर्क. तुम कहाँ काम करते हो? नेक्स्ट सेंटेंस है, मैं बैंक में काम करता हूँ। I work at a bank. इसकी जगह आप हॉस्पिटल भी जोड़ सकते हैं कि I work at a hospital. मैं बैंक में काम करता हूँ। I work at a bank. मैं बैंक में काम करता हूँ। नेक्स्ट है, इसे अपने पास रखो। यदि आपको किसी को ये कहना है कि इसे अपने पास रखो तो english में कहेंगे कीप it with you. इसे अपने पास रखो। कीप it with you. इसे अपने पास रखो। Keep it with you. Next sentence है, मैं सच कह रहा हूँ। यदि आपको किसी को ये बताना है कि मैं सच कह रहा हूँ तो english में कहेंगे I am telling the truth. मैं सच कह रहा हूँ। I am telling the truth. मैं सच कह रहा हूँ। तो गाइस I hope आज की क्लास आपको पसंद आई हो। यदि video पसंद आया हो तो video को एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching this video. मिलते हैं हम अब अगली क्लास।